हेलो एवरिवन तो आज मैं बना रही हूँ स्पाइसी ब्रेड उपमा इसे ब्रेड का चूड़ा भी कहते हैं मैं यहाँ पे बचे हुए पाव का उपमा बना रही हूँ पाव को चोरस चोरस काटना है पाव के टुकडों को अभी टोस्ट करना है तो ये मैंने यहाँ पे होममेड बटर लिया है और अब हम इसे थोड़ा सा टोस्ट करेंगे पैन में लेना है थोड़ा सा ओईल फिर इसमें आएगा जीरा, राई प्याज, प्याज को अच्छे से बुढ़ने के बाद हल्दी, थोड़ा सा गरम मसाला, टोमेटो अगर आप मेरे चैनल पे नए हो तो प्लीज सब्सक्राइब माई चैनल टोमेटो अच्छे से गलने के बाद इसमें आएगी लाल मिर्च पावडर और लास्ट में स्वादा नुसर नमक अब इसमें थोड़ा सा पानी डालना है, ब्रेड की हिसाब से पानी डालना है ब्रेड का हलवा भी नहीं बनाना, लेकिन ब्रेड का टोस्ट भी नहीं बनाना है अब यह थोड़े से नरभ होने के बाद इसको टोस करना है और उसके बाद आएंगे रोस्टेड पीनट्स रोस्टेड पीनट्स से स्वाद बढ़िया आता है और लास्ट में धनिया से गार्निशिंग करें ये बन गया हमारा ब्रेड का चिवडा ये हलकी फुलकी रेसिपी आपको अच्छी लगी तो लाइक करें कमेंट करें और दूसरों के साथ शेयर भी करें